आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TVS Raider 125 के 2022 मॉडल के बारे में, जो कि भाई आपको जो राइडर है भाई इसमें आपको अब जो है दो वेरिएंट और मिलने वाले हैं, जो कि आज आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। भाई मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे इंस्टाग्राम पे कि भाई जो राइडर है उसमें क्या क्या चेंजेस होने वाले हैं 2022 में। तो भाई आप भी जाओ इंस्टा पे फॉलो कर लो भाई, नीचे मैंने लिंक दे रखा है अपनी इंस्टाग्राम आईडी का, भाई जल्दी जाओ फॉलो करो, डीएम भी कर लेना। तो अब आते हैं सीधे मुद्दे पे और बात करते हैं आने वाली नई राइडर 125 के बारे में। तो भाई अभी इस गाड़ी में आपको मिलता है टोटल इन इंडिया में एक वेरिएंट जो कि है सिंगल डिस्क, वो भी भाई आपको मिलता है सीबीएस के साथ। तो भाई कंपनी जो है गाड़ी में लॉन्च करने वाली है अब दो और नए वेरिएंट भाई, जो कि आपको एक मिलेगा ड्रम ब्रेक के साथ, जो कि भाई आपको सीबीएस मिलेगा ही मिलेगा, और भाई एक आएगा जो कि आपको मिल जाएगा एबीएस प्लस सिंगल डिस्क के साथ, जो कि भाई आपको मिल जाएगा सात इंच के डिस्प्ले के साथ। तो इस गाड़ी के बारे में चलिए बात करते हैं पूरा। तो भाई जो आएगी भाई राइडर, उसमें भाई आपको मिल जाएगा सात इंच का टीएफटी डिस्प्ले, जो कि भाई कंपनी ने लॉन्चिंग के टाइम पे दिखाया था, लेकिन भाई तब से लेके भाई वो लॉन्च नहीं हुआ अभी तक। तो भाई कंपनी उसे लॉन्च करने वाली है, जो कि भाई उसमें आपको बहुत सारे नेविगेशन, बहुत सारे नए फीचर मिल जाएंगे भाई, जो कि आप उसका वेट कर रहे हो। लेकिन भाई वो गाड़ी जो है बहुत ज़्यादा महंगी हो जाएगी। और भाई जो अभी मिलती भाई आपको राइडर मिल जाती है, ये आपको मिलती है छियासी हज़ार चार सौ सत्तर रुपये की एक्स शोरूम, जो कि भाई आपको मिलती है सिंगल डिस्क और सीबीएस के साथ। और इसका भाई जो आएगा भाई ड्रम वाला भाई वेरिएंट, वो आपको लगभग मिल जाएगा अठहत्तर हज़ार रुपये का एक्स शोरूम। और भाई जो आएगा सेवन इंच के डिस्प्ले के साथ और उसमें आपको मिल जाएगा एबीएस, तो भाई वो आपको लगभग मिलेगा बानबे हज़ार रुपये के आसपास तक का एक्स शोरूम। तो भाई ये तो हो गया प्राइस और चेंजेस। और भाई कंपनी इसमें आपको देगी और भी ज़्यादा नए कलर्स और भी ज़्यादा नए ग्राफिक, जो कि भाई इसमें अभी आपको मिल जाते हैं चार कलर ऑप्शन, जो कि भाई वो भी अच्छे हैं, लेकिन भाई कंपनी आपको देगी चार और नए कलर भाई मिल सकते हैं टॉप मॉडल में। और भाई इसमें अभी आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट का ऑप्शन नहीं मिलता है, लेकिन भाई आपको कंपनी जो है उसमें दे देगी, जो कि इसका आएगा टॉप मॉडल, वहाँ पे आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा, जो कि भाई आप उसका भी वेट कर ही रहे होगे भाई, मुझे पता है भाई मैं भी वेट कर रहा हूँ, लेकिन वो अब आपको मिल जाएगा। बाकी भाई गाड़ी का जो भाई इंजन है वो आपको मिलेगा सिमिलर, भाई गाड़ी की जो सीट है वो आपको मिल जाती है स्प्लिट में, और इसके भाई जो हैंडल बार्स हैं वो आपको मिल जाते हैं सिंगल पीस में भाई। तो इन सब में कोई भी चेंजेस नहीं होने वाला है।
भाई गाड़ी का जो डायमेंशन है, जो गाड़ी का वेट है भाई, गाड़ी का जो टायर का साइज है, जो प्रोफाइल है भाई, सब कुछ आपको सेम मिलेगा। लेकिन भाई कंपनी आपको एबीएस, सात इंच का डिस्प्ले, नए कलर्स और मोबाइल चार्जिंग पोर्ट भाई ये सब कुछ आपको कंपनी बिल्कुल ही नया देने वाली है। तो भाई यही सारे चेंजेस होने वाले हैं 2022 की raider 125 में। और भाई ये गाड़ी लॉन्च होने वाली है इस साल के आखिर तक का। तो भाई आप लोग चाहो तो आने वाली नई TVS Raider का वेट कर लो, वरना भाई जाकर आप परचेज़ कर लो जो अभी मार्केट में अवेलेबल है। तो भाई आप चाहो तो जाके उसे भी परचेज़ कर सकते हो। तो भाई जो वीडियो है इसे कर दो लाइक, और भाई जो है मेरा चैनल उसे कर लो सब्सक्राइब। तो भाई जल्दी से कर लो और भाई इंस्टा पे जाओ फॉलो भी करो। तब तक भाई बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।